अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शबीना। खुश आमदीद आपको मेरे channel easy recipe by Shabina पे। शुरू करते हैं अल्लाह ताला के नाम से, जिसका नाम ही हमारे दिलों का सुकून है। आज हम आपके लिए White Mutton की रेसिपी लेके आए हैं। बहुत ही आसानी के साथ, बहुत ही झटपट से हमने इसको बनाया है। आपने इसको एक बार टेस्ट कर लिया तो आप इसे बार बार बनाना चाहेंगे। तो आइए देख लेते हैं हमने इसको कैसे बनाया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। एक कुकर हमने ले लिया है, उसमें हमने रिफाइंड तेल का इस्तेमाल किया है। रिफाइंड तेल ही इसमें जाएगा White Mutton में। और देखिए कुछ खड़े गरम मसाले हैं जिसमें थोड़ा सा हमने टूटी हुई दालचीनी के टुकड़े लिए हैं, एक बादियान का फूल है और इसमें हमने सफ़ेद इलायची ली है, थोड़ा सा हमने जायफल और जावित्री थोड़े थोड़े टुकड़े हमने लिए हैं और तीन प्याज बड़े साइज़ के हमने कट कर ली है। तेल को हमने बहुत ज़्यादा गर्म नहीं किया है, इसमें हमने अपने गरम मसाले ऐड कर दिए हैं और इसमें अब हम प्याज ऐड करेंगे और धीरे धीरे आंच पे ही हम इसको अच्छे से भूनेंगे, अच्छे से फ्राई करेंगे। कलर बिल्कुल भी नहीं है हमको लाना है, बस हमको प्याज को सॉफ्ट करना है। बहुत ही धीरे धीरे आंच पे हमने इसको फ्राई किया है। और देखिए इसमें हम नमक भी शामिल कर रहे हैं ताकि हमारी प्याज जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। नमक शामिल करके हम इसे अच्छे से फ्राई करेंगे। बहुत ही हल्के हल्के आंच पे हम इसको फ्राई कर रहे हैं। मसालों ने अपनी खुशबू छोड़ दी है तो यहाँ पे आके हम अदरक लहसुन एक चम्मच भर के शामिल कर रहे हैं। देखिए प्याज हमारी सॉफ्ट हो गई है, कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ है। यहाँ पे हम अदरक लहसुन को खुशबू आने तक थोड़ा सा भून लेंगे और हम आधा किलो मटन जिसको हमने धुल के अच्छे से साफ़ कर लिया था इसमें शामिल कर रहे हैं। 500 ग्राम मटन हमने इसमें शामिल किया है। इसे अच्छे से चला के हम थोड़ी देर तक भून लेंगे। तीन से चार मिनट तक हम इसे भूनेंगे। आँच हमने लो ही रखी है, बहुत ज़्यादा तेज़ हमने नहीं करी है। वैसे तो मटन और प्याज ने पानी छोड़ना है, फिर भी एक छोटे कप से हमने पानी शामिल कर दिया है ताकि हमारी वाइट ग्रेवी ख़राब ना हो, थोड़ा भी ना लगे। 20 मिनट के लिए हमने कुकर का ढक्कन लगा दिया था। आइए चेक करते हैं 20 मिनट के बाद क्या रिजल्ट होता है, मटन हमारा गल गया है कि नहीं। आइए चेक कर लेते हैं। माशाअल्लाह अभी से ही ज़बरदस्त सी खुशबू फैली हुई है। आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही सिंपल सा बनता है और बहुत ही आसानी से बनता है। अभी हमारा मटन गला नहीं है, अभी इसमें काफ़ी कसर लग रही है। इसको हम चला लेते हैं, थोड़ा सा पकाते हैं इसको कि प्याज इसकी थोड़ा सा इसके साथ मिक्स हो जाए और इसको हम ढक्कन लगा के वापस से दस मिनट के लिए सीटी लगा देंगे। अभी हमारे मटन में बहुत ज़्यादा कसर है तो दस मिनट के लिए हमने ढक्कन लगा दिया था। आइए अब चेक कर लेते हैं। पानी हमने नहीं डाला था, हमने थोड़ा हल्की आंच पे ही पकाया है। देखिए तो दस मिनट के बाद का रिज़ल्ट अब हम चेक करते हैं गल गया है या नहीं। बहुत ही अच्छे से गल गया है। यहाँ पे हमारा मटन बहुत ही अच्छे से गल गया है। तो अब हम बकिया मसाले डालेंगे। मटन को गलाने के बाद हम अपने मसाले डालेंगे तो हमारे मसालों का कलर ख़राब नहीं होगा। तो आइए अब हम अपने बचे हुए मसाले शामिल कर लेते हैं। एक चम्मच भर के हमने यहाँ पे सब्ज़ मिर्चों का पेस्ट शामिल किया है और यहाँ पे हमने काजू और बादाम का पेस्ट शामिल किया है आधी प्याली। साथ साथ काजू बादाम लेके हमने उसको अच्छे से बहुत ही बारीक सा पीस लिया था, उसको हमने शामिल कर दिया है। और देखिए आधी प्याली हमने इसमें दही भी बहुत ही अच्छी से फेंटी हुई शामिल कर दी है। बहुत ही अच्छी सी वाइट वाइट सी हमारी ग्रेवी तैयार होगी।
देखिए हमने इसमें दही भी शामिल कर दी है। तो आइए इसमें हम सफ़ेद मिर्च का पाउडर शामिल कर रहे हैं। अगर आपके पास ना हो तो आप काली मिर्च का शामिल कर सकते हैं, लेकिन सफ़ेद मिर्च का पाउडर शामिल करेंगे तो और ज़्यादा अच्छा रहेगा। देखिए सब कुछ इसमें हमने शामिल कर दिया है और इसमें हम थोड़ी सी कसूरी मेथी एक चम्मच के करीब शामिल कर रहे हैं और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद हमने इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड करना है। मटन की काफ़ी अच्छी अच्छी रेसिपी हमारे चैनल पे मौजूद है, आप हमारे चैनल को चेक कर सकते हैं। आई बटन पे भी क्लिक करके आप रेसिपी चेक कर सकते हैं। एक प्याली, जिस प्याली में दही थी उसको हमने खंगाल के अच्छे से शामिल कर दिया है। अब हम ढक्कन को सीटी नहीं लगाएंगे, बस सिंपल सा हम ढक्कन रख के पकाएंगे 10 मिनट तक। हमने इसको पका के 10 मिनट पहले ही बंद कर दिया था। देखिए इस तरीके से हमारा मटन बिल्कुल अच्छे से तैयार हो चुका है, बिल्कुल गल चुका है, काफ़ी अच्छी खुशबू आ चुकी है। तो ये सब बचे हुए मसाले जो हैं इनका अब काम ख़त्म हो गया, इसको हम निकाल देते हैं और सर्व करते हैं। माशाअल्लाह ज़बरदस्त सी खुशबू और बहुत ही सिंपल तरीके से बहुत ही झटपट से हमने बना के तैयार किया है। देखिए कैसे फटाफट से वाइट सा हमारा मटन तैयार हो गया है। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें, दोस्तों रिश्तेदारों के साथ शेयर भी कर दें और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो नीचे लाल सब्सक्राइब का बटन है, उसे दबाकर अपना प्यार देना हरगिज़ ना भूलें। शुक्रिया आपने कर दिया। साथ में लगा हुआ बेल का आइकन भी प्रेस कर दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। अल्लाह ताला आप लोगों को जज़ाए खैर दे, आप लोगों की सेहत में रिज़्क में बरकत अता फ़रमाए। हमें भी दुआओं में याद रखें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह ऐसे ही किसी मज़े की रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।